जय भीम, नमो बुद्धाय साथियों। कुछ दिन पहले मैंने एक्स पे एक पोस्ट किया था, जो पहले ट्विटर था, तो उस पर काफ़ी ज़्यादा वो पोस्ट वायरल हुआ था। तो अट्ठाईस उनतीस हज़ार लोगों तक वो पोस्ट पहुंचा था, जिसमें छः सात सौ लोगों ने लाइक किया था, दो ढाई सौ लोगों ने रीट्वीट किया था। तो मुझे लगा कि वही चीज़ मैं वीडियो के माध्यम से यूट्यूब पे भी अपलोड करूं, जिससे लगे समाज में जागरूकता है और जो बसपा को बी टीम कहते हैं उनके मुंह पे करारा तमाचा मारा जाए। तो चलिए मैं सुनाता हूँ वो वीडियो क्या था और क्या मैंने लिखा था उसमें। तो उसमें पहली लाइन लिखी थी, चलो मान लिया हमारी एक भी सीट नहीं आएगी, लेकिन स्वाभिमान से समझौता नहीं होगा। उसमें दूसरा था, एक केस बताओ जिसमें बहन जी सी ईडी और सीबीआई से डरती हैं। तीसरा पॉइंट था, ED CBI से बहन जी डरती तो 2019 में सपा के साथ गठबंधन क्यों करती? 2019 में भी डर के मारे गठबंधन नहीं करना चाहिए था। चौथी बात थी उसमें, बहन जी ने बहुजन समाज के लिए गेस्ट हाउस कांड भुलाकर सपा के साथ समझौता किया, फिर भी उनके खिलाफ गलत खबर फैलाते हो। पांचवा पॉइंट था उसमें, अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार किसने गिराई? बहन जी ने, वो भी एक वोट से। छठा पॉइंट था, बिना किसी शर्त बाकी राज्यों में कांग्रेस का समर्थन बसपा करती है, लेकिन फिर भी कांग्रेस बसपा का विधायक क्यों तोड़ती है? सातवां पॉइंट था, जब बहन जी शुरू से ही बोल रही हैं कि हम किसी गठबंधन में नहीं रहेंगे, तो फिर गठबंधन के लिए इतनी गिड़गिड़ाहट क्यों और बहन जी के सामने रोते हुए क्यों दिख रहे हो? सपा और कांग्रेस वालों से कुछ सवाल। पहले कांग्रेस, बाबा साहब को भारत रत्न का सम्मान कांग्रेस ने क्यों नहीं दिया? दूसरा, करीब पचपन साठ सालों तक कांग्रेस ने राज किया और दलित वोट लिया, फिर भी देश को दलित प्रधानमंत्री क्यों नहीं दिया? आज़ादी के इतने सालों तक कांग्रेस ने एक भी दलित मुख्यमंत्री तक नहीं बनाया। चन्नी साहब को बनाया जो पंजाब के मुख्यमंत्री बनाए गए थे, उनको भी मात्र छः महीनों के लिए, जब उनको पता लग गया कि हम चुनाव हारने वाले हैं। उत्तर प्रदेश को छोड़कर कांग्रेस बाकी राज्यों में बसपा से गठबंधन क्यों नहीं करती? फॉर एग्जाम्पल मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब और उत्तराखंड। अब सपा वालों से सवाल, प्रमोशन में आरक्षण बिल किसने फाड़ा? छत्रपति साहू जी महाराज के नाम से बने जिले का नाम किसने बदला? संत शिरोमणि गुरु रविदास जी महाराज के नाम से बने जिले का नाम किसने बदला? किसके परिवार के आधे लोग भाजपा में हैं?
किसके पिताजी ने नरेंद्र मोदी को कहा था कि दोबारा प्रधानमंत्री आप ही बने? और हाँ सुनो, दलित मुसलमान बीजेपी के खिलाफ वोट करता था, करता है और करता रहेगा। पहले उन ओबीसी लोगों को समझाओ जो 50 परसेंट से ज़्यादा वोट भाजपा को देते हैं और उन यादव लोगों को समझाओ जो 50 परसेंट वोट भाजपा को देते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा हकमारी किसकी हो रही है? ओबीसी वालों की। और जो बार बार बोलते हो कि संविधान खतरे में है, संविधान खतरे में है, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। तो टेंशन फ्री रहो, संविधान को कोई खतरा नहीं जब तक बाबा साहब के वंशज जिंदा है। तो उसमें एक कहावत है कि झुंड में तो गीदड़ रहते हैं, शेर हमेशा अकेला रहता है। तो कैसा लगा मेरा पॉइंट और कैसा लगा मेरा वीडियो कमेंट के माध्यम से बताएं, और अच्छी लगी तो लाइक चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्त मित्रों तक जरूर भेजें। जय भीम।